गोंदिया जिले में लगातार दूसरे दिन सभी तहसीलों में कहीं हल्की तो कहीं मध्यम बारिश होती रही। हालांकि सोलह जुलाई की तुलना में सोमवार को बारिश का जोर कुछ कम रहा, लेकिन लगातार हो रही बारिश से बंद हुए कुछ मार्गों पर सोमवार को लगातार दूसरे दिन भी यातायात ठप रहा। हालांकि इस बारिश से खेतों में धान की रोपाई के कामों में गति आने की उम्मीद कृषि विशेषज्ञों ने जताई है। सत्रह जुलाई को भी सुबह से ही गोंदिया शहर समेत सभी तहसीलों में रिमझिम से लेकर मध्यम बारिश होने की जानकारी मिली है। दोपहर बाद बारिश बंद हो गई, लेकिन आसमान में बादल छाए रहने से रात्रि के समय फिर बारिश होने की संभावना व्यक्त की जा रही है। जिलाधिकारी कार्यालय के नियंत्रण कक्ष से मिली जानकारी के अनुसार पिछले चौबीस घंटे के दौरान अर्थात सत्रह जुलाई को सवा दस बजे तक गोंदिया जिले में कुल मिलाकर बीस दशमलव पाँच मिलीमीटर औसतन बारिश रिकॉर्ड की गई। इसी दौरान गोंदिया तहसील में अठारह दशमलव पाँच मिलीमीटर, आमगांव में इक्कीस दशमलव छह मिलीमीटर, तिरोड़ा में नौ दशमलव सात मिलीमीटर, गोरेगांव में तेरह दशमलव आठ मिलीमीटर, सालेकसा में सोलह मिलीमीटर, देवरी में सत्ताईस दशमलव आठ मिलीमीटर, अर्जुनी मोरगांव में उनचालीस मिलीमीटर एवं सड़क अर्जुनी में तेरह दशमलव एक मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। चौबीस घंटे के दौरान सर्वाधिक उनचालीस मिलीमीटर बारिश अर्जुनी मोरगांव तहसील में और सबसे कम नौ दशमलव सात मिलीमीटर बारिश तिरोड़ा तहसील में दर्ज हुई है। बारिश के चलते जिले में सोलह जुलाई को कुछ मार्गों पर यातायात रुक गया था। बारिश का जोर कम होने के बावजूद सत्रह जुलाई तक यातायात शुरू नहीं हो पाई। गोंदिया आमगांव मार्ग पर पांगोली नदी का जलस्तर बढ़ने से डायवर्सन मार्ग पर फिर से यातायात अब तक शुरू नहीं हो पाया है। इस मार्ग पर पांगोली नदी पर पुराने पुल को तोड़कर नए पुल का निर्माण कार्य किया जा रहा है, जिसके कारण मुख्य मार्ग की बजाय डायवर्सन मार्ग से यातायात पिछले कई माह से चल रहा है। लेकिन नदी का पानी बढ़ने से डायवर्सन मार्ग से सुरक्षा की दृष्टि से सोलह जुलाई को यातायात बंद कर दिया गया था, जो अभी भी चौबीस घंटे से अधिक समय होने के बावजूद शुरू नहीं हो पाया है। उसी प्रकार अर्जुनी मोरगांव तहसील के महागांव परिसर में लगातार बारिश के कारण महागांव बोरी मांडूखाल मार्ग पर नाले पर बने पुल पर से बारिश का पानी बहने से वह मार्ग यातायात के लिए बंद कर दिया गया है।
bhandara गोंदिया जिला वासियों के लिए खुशखबर है। अब आपका मनपसंद channel B S crime India news अब आपके केबल नेटवर्क पर, जी हां, अपने केबल नेटवर्क के एशियन चैनल नंबर तेरह पर उपलब्ध है। B S crime India news पर खेल, राजनीति, क्राइम, साहित्य व अन्य खबरें प्रकाशित की जाती है। हमारे साथ जुड़ने के लिए तथा हमारे चैनल में खबरें, विज्ञापन आदि के लिए संपर्क करें eight six six nine one five one seven five seven पर।